हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं भाई centre of mass of a solid cone कैसे फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। देखो ये आपका कोई कोन है, ठीक है। ये मान लेते हैं इसका सेंटर पॉइंट है, मान लेते हैं ये इसका जो इसका रेडियस है, इसका जो रेडियस हम मान लेते हैं आर है, और हाइट ऑफ द कोन क्या है आपकी, हाइट इसकी हम मान लेते हैं total height of the cone that is H, ठीक है। अब एक बात सुनिए स्टूडेंट, ये आपका एक solid cone है, ठीक है। जब हम solid cone के बारे में डिस्कस करते हैं तो ये टोटली फिल्ड है, अंदर से भरा हुआ है, सॉलिड है, तो, तो इसका हम वॉल्यूम फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। वॉल्यूम के हिसाब से हम इसका जो है centre of mass find out करेंगे। एक आपका hollow cone होता है, एक आपका solid cone होता है, तो हम solid cone के लिए फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक, वैसे तो हम कितने मर्जी पार्ट्स में इसको कट कर सकते हैं, ठीक है। मतलब जब हम एक कोन ले, कोन के हिसाब से अगर हम कट करें तो एक आपका सर्कल यहाँ पर बन रहा है नीचे, तो आप ऊपर भी बना सकते हैं, ऐसे ऐसे आप बहुत सारे इसमें ले सकते हो जहाँ तक आपका हाइट है। और हाइट का ये आपका इनिशियल पॉइंट ओरिजिन मान ले सेंटर मतलब बेस पॉइंट है, तो मान लेते हैं जीरो है, और टोटली हाइट पॉइंट आपका यहाँ पर हाईएस्ट पॉइंट क्या है आपका एच है, ठीक है। तो हम नीचे से फाइंड आउट करने जा रहे हैं, ठीक है, नीचे से हम ऊपर की तरफ फाइंड आउट करेंगे, ओके। तो मान लेते हैं कि हम थोड़ा सा इससे ऊपर हाइट पर मान लेते हैं, वो हाइट मेरी वाई हाइट है, ठीक है। एक बात याद रखना, हम वाई एक्सिस की बात करते हैं, यहाँ पे एक्स एक्सिस का हमारा कोई लिंक नहीं है, ठीक है। हम यहाँ पर एक मतलब छोटा सा एक वो पार्ट कट कर लेते हैं कोन में से, ठीक है ना। अब एक चीज़ ध्यान रखना, जब हम होलो की बात करते हैं, होलो में कट करेंगे जब इसको, तो ये एक रिंग बनाएगा, रिंग, ठीक है। लेकिन अब ये होलो नहीं, अंदर से भरा हुआ है, तो ये अंदर से क्या बनाएगा आपका, ये एक डिस्क बनाएगा। क्या बनाएगा, डिस्क। डिस्क अंदर से फील्ड होती है, ये टोटली आपका फील्ड है पूरा, ठीक है ना, मतलब मटेरियल से फील्ड है, ये कोन आपका टोटली फील्ड है, ठीक है। तो इसका वॉल्यूम लेंगे हम, तो मान लेते हैं भाई जो ये जो जो हाइट है इसकी, ये जो छोटी सी हाइट दिख रही है आपकी, ये हाइट मान लेते हैं हमारी डी वाई है, और जो ये सेंटर पॉइंट है इसका यहाँ से यहाँ तक का जो रेडियस इसका हम स्मॉल आर मान लेते हैं, और यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट हमारी इसको मानते हैं वाई, ठीक है, क्या मान लेते हैं हम इसको वाई। अब एक बात सुनिए स्टूडेंट, अब ये टोटल हाइट हमारी एच थी, और ये हाइट हमारी जो ये ऊपर वाली बचेगी, मतलब इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की जो हाइट बचेगी मेरी क्या बचेगी? एच माइनस वाई बचेगी। ठीक है? अब एक बात सुनिए मतलब एक आ, मतलब लाइन है नॉर्मली ठीक है? ये स्लेंट हाइट है मान लेते हैं हम ठीक है? एल तो और ये आपका यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये रेडियस है ये भी रेडियस है तो ये आपस में पैरेलल है। और ये स्लेंट हाइट दोनों को कट कर रही है। तो कहने का मतलब क्या है यहाँ से बना हुआ एंगल और यहाँ पर बना हुआ एंगल दोनों सेम रहेंगे ठीक है? और यहाँ पर ये एंगल 90 है तो ये एंगल भी 90 रहेगा और ये ऊपर वाला एंगल दोनों में कॉमन है। तो इसका मतलब जो ये वाला ट्रायंगल है इसको मान लेते हैं हम ए जो ट्रायंगल है बी सी और ये आपका डी है ये आपका ई है ठीक है? तो जो आपका ए बी सी है और ए डी ई है दोनों आपस में क्या रहेंगे? सिमिलर यानी कॉन्ग्रुएंट रहेंगे ठीक है? अब यहाँ पर हम क्या करेंगे दोनों की साइड को हम रेशो में लिखेंगे। साइड को कैसे रेशो में लिखें कि भाई जो आपकी ये जो आपका ट्रायंगल है ए बी सी इसमें जो साइड्स हमारी H minus Y divide by ये हमारा कितना है? आर है इक्वल टू इक्वल टू ठीक है? तो ये हमारी दूसरा बड़े वाला ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो बड़े वाले ट्रायंगल की हाइट कितनी हमारी एच है और उसकी जो बेस वाली लाइन है वो हमारी क्या है? आर है, ठीक है? तो इससे हमें इसकी रेडियस का पता चल जाएगा। तो जब हम आर फाइंड आउट करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करिए स्टूडेंट तो जब हम इसको इंटरचेंज करेंगे तो आपका एच माइनस वाई आपको मिलेगा और ये आर बाई एच मिलेगा, उसको उधर ले जाओ तो आपका are is equal to बनेगा R by H into H minus Y. C S और नो स्टूडेंट तो आप लोगों ने तो यहाँ से आर को फाइंड आउट कर लिया है, ठीक है? तो जैसे मैंने यहाँ से आर को फाइंड आउट किया, अब ये आर हमारे, हमें क्यों फाइंड आउट किया है, ये आपको एक बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग देगा, तो आप आगे समझने की कोशिश करिए। हमने एक स्टेप कंप्लीट कर लिया इसका। अब आप यहाँ पर एक चीज़ देख ही रहे हैं कि आपकी जो ये लाइन है नॉर्मली इस लाइन के ऊपर आपके देखो दो मास लाई करते हैं, मान लेते हैं एक सर्कुलर डिस्क है, इसका मास यहाँ पर एम वन मान लेते हैं, इसका एम टू मान लेते हैं, और ये दोनों वाई एक्सिस पे हैं तो ये वाई वन पॉइंट पे है, ये आपका वाई टू है, तो आप यहाँ से वाई एक्सिस के लिए centre of mass find out कर सकते हैं, Y one M one plus Y two M two divide by M one plus M two. अगर आप एक और डिस्क ले ले, बीच में ऊपर ले ले नीचे ले ले, मतलब जीरो से ए पॉइंट तक, यानी डी पॉइंट से ए पॉइंट तक आप एन नंबर ऑफ डिस्क यहाँ पे लेट कर सकते हैं, जितने मर्जी डिस्क आप लेट कर लो यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे आप डी से ए तक डिस्क लेट करोगे तो आप एन नंबर ऑफ डिस्क यहाँ पे लेट कर सकते हो। तो अगर बाई चांस आपने एक डिस्क और लेट कर ली तो हम क्या Y C M is equal to बनेगा मेरा Y one M one plus Y two M two plus Y three M three divide by M one plus M two plus M three हमें मिलेगा, राइट। तो हमने मतलब यहाँ पे देखो एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स हमने लिए हुए हैं, एन नंबर ऑफ ले सकते हो आप यहाँ पर, एन नंबर ऑफ डिस्क आप यहाँ पे लेट कर सकते हो, लेकिन आपको क्या करना है, इतने डिस्क ना लेट करने के बजाय आपके पास एक नॉर्मल पर्टिकुलर फॉर्मूला जो इंटीग्रेशन फॉर्म में होता है हमारा, वो हमारा होता है Y C M equal to Y into D M divide by D M.
ठीक है, अब ये जो इंटीग्रेशन ऑफ डी एम है, मान लेते हैं हम, ये आप अलग भी कर सकते हो और इसको टोटल एम के बराबर भी मान सकते हो कि आपको जो मास है टोटल हम क्या मान लेते हैं, इसका एम है। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, Y C M is equal to one upon M integration Y D M. Okay student, अब आपको ये चीज़ समझ आ गई है। अब हम अपना क्वेश्चन आगे करने की कोशिश करते हैं। तो इसके लिए आपको हर एक क्वेश्चन में जब भी आपको centre of mass find out करने के लिए बोला जाए तो हर एक केस में आपको एक चीज़ माइंड में सेट करनी है कि आपको हमेशा मास पर यूनिट वॉल्यूम निकालना है, एरिया है तो मास पर यूनिट एरिया निकालना है, अगर आपके पास लेंथ है तो मास पर यूनिट लेंथ आपको फाइंड आउट करना है। अब कैसे फाइंड आउट करना है, देखिए स्टूडेंट, ये सॉलिड स्फीयर है तो सॉलिड स्फीयर में आपको वॉल्यूम फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो इसको मान लेते हैं मास पर यूनिट वॉल्यूम। तो जब मास पर यूनिट वॉल्यूम मानेंगे तो इसके छोटे इंटरवल का, ये छोटे से का, तो इसका क्या मानेंगे हम, इसका हम डी एम अपॉन हम मान लेते हैं यहाँ पे डी वी। से यस और नो। अब हमें डी एम फाइंड आउट करना है, डी एम हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब डी एम कैसे फाइंड आउट करें, तो D M is equal to हमारा निकलेगा mass upon volume into what, D V. अब वी हमारा क्या है, वी हमारा पूरे कोन का वॉल्यूम है, तो हम इसको बोल सकते हैं V is equal to pi R square H. तो कोन में आपका यहाँ पे आगे वन बाय थ्री भी आता है, ठीक है। अब जब ये छोटे इंटरवल का वॉल्यूम फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे तो आपको देखो ऐसे लग रहा होगा ये एक सिलेंडर टाइप है। सिलेंडर टाइप कैसे, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके बना देता हूँ। ये आपकी ऊपरली रिंग है, ये आपकी इसके चारों तरफ ऐसे है, ऐसे है, ठीक है ना। तो ये देखो आपको दिख रही होगी ये इसकी हाइट है और ये इसकी क्या है, रेडियस है। तो ये एक तरीके का सिलेंडर बन गया। तो अगर सिलेंडर बन गया तो सिलेंडर का वॉल्यूम कैसे फाइंड आउट करते हैं, पाई आर स्क्वायर एच से फाइंड आउट करते हैं। अब हमने इसकी जो हाइट है इसको क्या माना हुआ है, हमने इसको डी वाई माना है, रेडियस को स्मॉल are माना हुआ है, तो हमारा ये क्या बन जाएगा, D M is equal to mass upon one by three pi R square H, और तो वॉल्यूम का क्या बनेगा हमारा, pi R square into D Y. C S और नो स्टूडेंट। अब थ्री को ऊपर लिख लीजिए आप, तो आपका ऐसे आएगा three M divide by pi R square H, तो you can write pi R square into D Y. Pi to pi you can cancel out, तो we will get three M, that is R square H. तो R value you got upside there, this is the R value, तो you can put here the R value of R, तो we will get what, R by H, तो H minus Y whole square into dy. Say yes or no student. अब now you can solve this one, we will get here what, 3m upon what, r square into h. So you can open this bracket, so we will get r square upon h square, तो h minus y whole square. So after opening this one we will get h square, uh, plus y square minus 2h into y into dy. So you can cancel out r square to r square, you can cancel out. Then we will get what, 3m divided by h into h, we will get what, h cube, or this is the term you can write, that is the h square plus y square minus 2hy.
this is d y say yes और no m value that is three m by h cube h square plus y square minus two h y d y okay अब मेरे पास वाई सी एम का फॉर्मूला है, ठीक है? मतलब centre of mass along y axis मैंने कोन को वाई एक्सिस के अलोंग लिया था, वो डायग्राम पीछे देख लें। तो मैं एक्स के अलोंग लूँगा तो मैं एक्स सी एम ले लूँगा। तो वाई सी एम के लिए फॉर्मूला मेरा यहाँ पर था integration of that is y d m divide by that is m only तो टोटल मास मैंने वहाँ पे ले लिया था ना कि जो मेरा डी एम था वो मैंने इक्वल टू कैपिटल एम ले लिया था, ठीक है? तो y C M equal to अब यहाँ पर हम डी एम की वैल्यू यहाँ पर पुट कर सकते हैं, ठीक है? अब डी एम की वैल्यू यहाँ पर पुट करिए, देखते हैं हमारा क्या आता है। तो वन बाई एम यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ तो यहाँ से मैं लिख रहा हूँ डी एम की वैल्यू मेरी है three m upon how much h cube तो ये मेरा h square plus y square minus two h y clear और डी वाई ठीक है? अब मैं लिमिट क्या लूँ? लिमिट क्या लूँ यहाँ पर? देखो, मेरा जो कोन है नॉर्मली ये मेरा कोन का शेप है। मैं दोबारा बना दे रहा हूँ, ठीक है यहाँ पर? तो मैं क्या ले रहा हूँ भाई ज़ीरो एक्सिस से ले रहा हूँ ना तो मैं एक सर्टेन हाइट एच तक लेके जा रहा हूँ, ठीक है ना? एच तक लेके जा रहा हूँ। तो मतलब इसके बीच में मैं कितने मर्ज़ी डिस्क मान सकता हूँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एन, पचास हज़ार जितने भी हैं तो मैं टोटल ज़ीरो से एच के बीच में मान सकता हूँ ना तो मेरी लिमिट यहाँ पर रहेंगी ज़ीरो से एच तक रहेंगे। अब हम इसको इंटीग्रेट करते हैं, ठीक है? तो हमारा यहाँ से निकलेगा y C M is equal to one upon m one upon m जो कॉन्स्टेंट है वो बाहर ले लें, जो वाई वाली वाई डी वाई है तो वाई हमारा वेरिएबल है तो वाई वाली सारी टर्म वेरिएबल बाकी सब बाहर लिख सकते हैं हम। तो हमारा यहाँ से three m divide by h cube तो हमारा यहाँ पर integration zero to zero to h तो हमारा यहाँ से मिला हमें h square plus y square minus two h y ये यहाँ पर मैं एक ये वाला ये वाला वाई लिखना रह गया यहाँ पर तो मैं यहाँ पर ये भी मेंशन कर देता हूँ, ठीक है? तो into y d y right अब इसको मल्टीप्लाई करिए अंदर वाई को ब्रैकेट में तो हमारा यहाँ पे वाई तो हमारा है three m divide by h cube अब इसको जब मैं वाई को मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरा क्या आएगा यहाँ पर? यहाँ पर आएगा मेरा h square into y right और plus y cube minus two h y square और इंटू डी वाई अब मैं इंटीग्रेशन के टर्म को अलग अलग भी लिख सकता हूँ और इकट्ठे भी लिख सकता हूँ। चलो इस साथ में इंटीग्रेट कर लेते हैं हम। देखो वन बाई एम थोड़ा अलग करके करते हैं, चलो। Three m divide by h cube तो इंटीग्रेशन और डी वाई को अलग अलग कर लेते हैं। देखो पहले वाले में करेंगे हम, ब्रैकेट ले लेते हैं ऐसे, ज़ीरो टू एच, ठीक है। तो हमारा ये h square y into d y plus integration zero to h, हम इंटीग्रेशन को अलग अलग कर सकते हैं, जिनको इंटीग्रेशन के बारे में नहीं पता वो थोड़ा ट्राई करिए समझने के लिए। तो डी वाई माइनस, तो ये आपका कितना आ गया यहाँ पे two h y square zero to h dy. हम थोड़ा इसको इंटीग्रेशन को अलग अलग लिख सकते हैं। तो एम से एम मैंने पहले ही कैंसिल कर देना था, लेकिन हम बात तो कैंसिल नहीं किया तो अभी कर देते हैं। थ्री एच क्यूब, तो देखो जो वाई डी के बाद जो लिखा जाएगा वेरिएबल, तो ये भी वेरिएबल, तो इस एच स्क्वायर ये मेरा कॉन्स्टेंट हो जाएगा। तो कॉन्स्टेंट का इंटीग्रेशन से कुछ नहीं होता तो उसको बाहर लिख दिया जाता है। तो अंदर क्या बचेगा, जीरो टू एच बचेगा मेरा, और यहाँ पर क्या मेरा वाई डी वाई, राइट, प्लस यहाँ से हमारा कुछ नहीं है तो हमारा नॉर्मल ऐसी टर्म रहेगी डी वाई वाई क्यूब, ठीक है। यहाँ पर मेरा रहेगा, यहाँ से मेरा टू एच कॉमन आ जाएगा बाहर, टू एच, तो अंदर मेरा बचेगा जीरो टू एच, तो मेरा यहाँ पे वाई स्क्वायर डी वाई, राइट। अब we will do integration, right. तो कैसे इंटीग्रेशन करेंगे, देखो अगर मेरा यहाँ पे वन है तो वन का इंटीग्रेशन वही होता है जो वेरिएबल में होता है, तो वाई आ जाएगा। लेकिन मेरा यहाँ पे पहले से वाई है तो इंटीग्रेशन में होता है पावर में एक add divide by same power, power में एक add divide by same power, तो we can say we will add one in power, तो it becomes two divide by same power. तो we will take limit also zero to h, say yes और नो। तो same thing will apply here, तो it becomes y raised to the four divide by four zero to h minus two h, तो this will become y, uh, this is 0 to h. Okay or not okay student? Now after solving this one we'll get here what, g 3 divided by h cube. तो we will put here limit, देखो h की लिमिट पुट करेंगे, जीरो की लिमिट करेंगे, जीरो हो जाएगा मेरा। तो यहाँ पर भी सिर्फ ऊपर लिमिट वाली पुट करेंगे तो जो माइनस में जीरो वाली है वो ऐसे रहेगी, upper limit minus lower limit, lower limit zero, zero square तो जीरो जीरो हो जाएगी सब टर्म, जीरो वाली ये भी टर्म जीरो, तो अपर लिमिट वाली लिखेंगे बस यहाँ पे एच स्क्वायर, तो upper limit means y means h square by two we will get, plus वो प्लस में जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, माइनस में जीरो लिखने की आपको कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे एच की power four divide by four minus two h, this is h cube divide by three, okay ना। अब now we will get what, three h cube, अब ये बन जाएगा आपका एच की पावर फोर डिवाइड बाई टू, और ये बनेगा आपका h four divide by four, this will become minus two h four same divide by three. Take LCM, तो after taking LCM we will get how much, this is what h raised to power 4 LCM we will take, this is, uh, 12 will come, so this is how much we'll get there, 6h raised to the 4, uh, this is what, plus 3h raised to power 4 minus, uh, this is we'll get, okay now. Then after solving this one we will get how much, uh, Three h cube into what, six H four plus three H four, we can say nine H four minus eight H four, we will get only one H four divide by twelve. तो cancel out, will get four h cube only one H, तो we will get H by four. तो वाई सी एम, तो Y C M we will get H by four. Okay, तो we can see in the diagram, so this is our diagram, you can see here. तो टोटल हाइट एच है, तो नीचे से आपको शुरू करना है, ये हमारी डाउनवर्ड बॉटम से शुरू करना है। तो हमारा जो centre of mass point रहेगा वो हमारा एच बाई फोर है। अगर मैं इसके चार पार्ट में डिवाइड कर दूँ, वन पार्ट, दो पार्ट, थ्री पार्ट, चौथे पार्ट पे इसका क्या रहेगा आपका centre of mass point रहेगा एच बाई फोर। तो ऊपर वाला पार्ट कितना बचेगा हमारा देख लो ना, तो H minus H by four, तो हम हमारा यहाँ से क्या थ्री एच बाई फोर, तो ये ऊपर वाला जो पॉइंट बचेगा हमारा यहाँ तक का, ये हमारा थ्री एच बाई फोर होगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि जो हमारा ऊपर वाला पॉइंट इसको बोलते हैं वर्टेक्स, वर्टेक्स से हमारा three H by four downward हमारा, अ, क्या रहेगा, हमारा centre of, अ, मास रहेगा, और बॉटम सरफेस से हमारा एच बाई फोर हाइट पे रहेगा। ठीक है, तो this is, uh, the way for finding the value of centre of mass of the, uh, solid cone only. Understood student? Okay, now I am going to find out the centre of mass of hollow sphere. इसमें एक सिंपल मेथड लगाने की कोशिश करेंगे। ये थोड़ा ट्रिक मैंने अपनी तरफ से बना के देखा है, देखो क्या होता है इसमें। थोड़ा हम इसको पहले वाले मेथड से अलग से तरीके की करने की कोशिश करेंगे, लेकिन हम इसको कंपेयर करेंगे। अभी बिल्कुल हमारा ये मेथड पहले वाले मेथड के जैसा ही रहे। देखो सबसे पहले हमने यहाँ पर क्या कर लिया, हमारा एक हमने कोन बना लिया। ठीक है, अब वही पिछले की तरह प्रोसेस फॉलो करेंगे, लेकिन ये अंदर से खोखला है, मतलब कहने का मतलब ये होलो है, इसमें मटेरियल फील्ड नहीं है। <clears throat> मैं कहने का मतलब आप सॉफ्टी का एग्जांपल ले सकते हो, ठीक है ना। अब ये इसका सेंटर ऑफ पॉइंट हो गया नीचे, तो इसको यहाँ पर ज्वाइन किया और इसको ऊपर ज्वाइन किया, राइट। तो हमारा ये था, ये हमारा आर रेडियस हो गया। हम इसको बड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी बना सकते हैं साइन थीटा और कोस थीटा की फॉर्म में लाकर, लेकिन हम ऐसा कोई मेथड अप्लाई नहीं करेंगे, वही चीज़ फॉलो करेंगे हम यहाँ पर। ये अंदर से भी बिल्कुल खाली है, तो हमारे पास जो हाइट है ये जीरो से लेके एच तक है। ठीक है, अब जीरो से एच तक आप बहुत सारे जो है हमारे यहाँ पे, अ, वो मान सकते हैं, यहाँ पर मतलब हम सर मतलब रिंग मान सकते हैं। रिंग इसमें इसलिए लेते हैं क्योंकि होलो है अंदर से, डिस्क नहीं लेते। अगर ये अंदर से फील्ड होता तो वो डिस्क बनता, डिस्क एक बिल्कुल कंप्लीटली फील्ड सरफेस होता है, लेकिन ये हमारा कंप्लीट सरफेस नहीं, अंदर से होलो है, तो जिस वजह से हमारा ये, अ, ये डिस्क नहीं बनेगा, यहाँ पर हमारा एक रिंग बन जाएगा, रिंग, ठीक है ना, ये हमारा एक रिंग बनेगा, रिंग, ये ऐसे एक रिंग, रिंग में हमने इसको कट कर लिया।
क्लियर नहीं, पूरा सर्कुलर है। ये थोड़ा हम थ्री डी नहीं दिखा पा रहा। ठीक है, ये एक रिंग है इसके अंदर। ठीक है, अब आप इसमें बहुत सारे मान सकते हो, लेकिन हमने एक ही मानेंगे इसमें, तो हम कह सकते हैं इसका जो रेडियस है ये हमारा यहाँ पे आर है, टोटल हाइट हमारी एच है, तो ये मेरा वाई है, तो ऊपर जो मेरा बचेगा वो एच माइनस वाई बचेगा। ठीक है, तो हमारा ये टोटल हमारा सरफेस, तो हम यहाँ पे वही कंपीट करेंगे, कंपेयर करेंगे, तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा एक ट्रायंगल हमारा ये वही बात होगी ए बी सी है, और एक ट्रायंगल हमारा ये डी और ई है, यानी कि ए डी ई। दोनों ट्रायंगल में अगर हम अप्लाई करें तो दोनों ट्रायंगल में जब हम अप्लाई करेंगे तो हम इसकी साइड्स को कंपेयर करेंगे, तो साइड्स कंपेयर करेंगे तो कैसे होगा हमारा H minus Y divide by हमारा यहाँ पर मिलेगा हमें आर इक्वल टू, तो हमारे टोटल जो है हमारे पास एच है और डिवाइड बाय रेडियस हमारा कैपिटल आर होगा। ठीक है, अब एक चीज़ मेरे को बतानी है, इसमें से आर निकाल लो, तो आर निकालेंगे तो हमारा ये निकलेगा R divide by H, H minus Y. ठीक है, तो मतलब हमें आर डिवाइड बाय एच और एच माइनस वाई, मुझे ये चीज़ मिली यहाँ से। ठीक है, अब एक बात सुनो, ये अंदर से होलो है, होलो मतलब भरा हुआ नहीं है, तो इसका मतलब इसका वॉल्यूम तो हो नहीं सकता, तो इसका हम क्या लेंगे, एरिया लेंगे। क्या लेंगे हम, एरिया। ठीक है, तो इस रिंग का एरिया फाइंड आउट करेंगे, तो वही हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे भाई मास पर यूनिट एरिया, तो in smallest form D M divide by D A. ठीक है, तो ये रिंग के लिए है, ये मेरा टोटल के लिए है। तो मैं अगर डी एम की बात करूं तो मेरा मास अपॉन एरिया इंटू क्या बनेगा मेरा यहाँ पर डी ए, राइट। अब जो टोटल का अगर हम बात करें तो हमारा इसका सरफेस एरिया होता है, तो मास तो हमारा एम रहेगा और ये मेरा बनेगा पाई आर एल, ये टोटल के लिए है मेरे बच्चे, टोटल के लिए। अब हम डी ए फाइंड आउट करेंगे, और डी ए कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखो जब हम इसको अलग से बनाएं, थोड़ा थोड़ा सा मैक्रोस्कोपिक लेवल तक इंक्रीज करें यहाँ पर, तो ये मेरा रिंग इस तरीके से है, ये मतलब मुझे ऐसे लगेगा भाई एक सिलेंडर टाइप है, तो ये इसकी हाइट होगी, तो हाइट मैं इसकी मान लेता हूँ यहाँ पर ये मेरी क्या है, डी वाई है, जो मेरी ये हाइट है ना, ये यहाँ पर मेरी जो हाइट है, ये मेरी हाइट क्या है, डी वाई है। ठीक है, तो मेरा इसका एरिया क्या बनेगा, इसका बनेगा मेरा टू पाई आर एच, क्योंकि इसकी रेडियस क्या है मेरी स्मॉल आर है। ठीक है, तो यहाँ पर ये बन गया मेरा two pi R H, H मतलब हाइट यहाँ पे क्या बन जाएगा मेरा डी वाई बनेगा। ठीक है, पाई से पाई आप कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो मेरा यहाँ से नहीं मिलेगा मुझे टू एम, और जैसे कि हम कर रहे हैं आर एल और into R D Y, right. अब आर की वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर सकते हो two M upon what R L, और आर की वैल्यू क्या है हमारी, ये है R divide by H H minus Y right अब R to R cancel out कर सकते हैं आप, तो हमें मिलेगा यहाँ से two M divide by H L, H L ना, और इंटू में क्या मिलेगा मुझे, एच माइनस वाई मिलेगा। क्लियर। अब एक्स एक्सिस पे तो मेरा कुछ है नहीं, ये मेरा सारा टोटली कनेक्टेड है वाई एक्सिस से, तो मेरा centre of mass point भी वाई एक्सिस पे मिलेगा मुझे, कहीं ना कहीं यहीं पे मिलेगा पूरी लाइन पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे वही Y C M find out करूँगा। तो Y C M find out करने के लिए मैं क्या करूँ, Y C M find out करने के लिए मैं क्या करूँ, तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, D M into Y into D M, ठीक है। ये मेरा जीरो से एच के बीच में कहीं भी मिल सकता है, तो आपको लिमिट जीरो से एच अप्लाई करनी है, ठीक है। पिछले में मैंने क्या किया था कि जो मेरा जीरो से एच था वो डी एम को मैंने टोटल यहाँ पर एम लिख दिया था, लेकिन इस केस में आपको ऐसे नहीं लिखना है क्योंकि अंदर से होलो है। होलो का मतलब इसमें मास हर एक पॉइंट पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, ठीक है। मतलब मास की जो स्ट्रेंथ है इनसाइड बहुत कम है, सरफेस पे आपकी है सिर्फ, अंदर तो है ही नहीं कुछ भी, अंदर से तो खोखला है ना, तो खोखले पॉइंट में मतलब हमें एयर में इसका centre of mass point मिलेगा, ठीक है ना। तो कहने का मतलब अंदर से खाली होने की वजह से तो हम इस पे इसको एम के इक्वल नहीं लिख सकते, तो इसकी ये वैल्यूज यहीं पे पुट करेंगे हम, ठीक है। अब इसकी वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे तो कैसे पुट करते हैं, ठीक है। Come on the next page, I am writing here the R value, नहीं D M value is equal to two M divide by, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है बच्चों, थोड़ा सा इस पर ट्राई करना, इतना डिफिकल्ट भी नहीं है, ठीक है। uh, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ Y C M equal to, तो मेरा यहाँ पर था D M into Y divide by D M था, और लिमिट मेरी वही थी जीरो से एच के बीच में, टोटल हाइट के बीच में मुझे अपना centre of mass point मिलेगा, ठीक है। अब इसको करने की कोशिश करते हैं, जीरो टू एच इसकी वैल्यू पुट करिए यहाँ पर, तो ये मेरा two M divide by L मेरे को मिल गया, और एच एल, ठीक है, आ, ये मेरा एच माइनस वाई मेरे को मिलेगा, राइट। और इंटू में क्या मिलेगा मुझे, डी वाई, से यस और नो। और ये एक और भी वाई है, ये वाला वाई भी मुझे यहाँ पर मिलेगा, और डिवाइड में भी सेम वही चीज़ मिलेगी मुझे। तो अगर मैं यहाँ पर अप्लाई करूँ जीरो टू एच, अगर मैं देखूँ तो ये मिलेगा मेरा टू एम एच एल, तो यहाँ पर मिलेगा मुझे एच माइनस वाई, यहाँ पर वाई नहीं है। अब इसको इंटीग्रेट करते हैं बच्चे, तो डी के बाद जो है वो वेरिएबल है, तो इसका मतलब वाई इसके साथ मल्टीप्लाई, तो पूरी की पूरी टर्म वेरिएबल है, तो बाकी सब कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट टर्म को आगे बाहर ले लो, एच एल, तो यहाँ पर भी same two M H by L, दोनों साइड से कॉमन आ गया, तो यहाँ पर ऊपर की तरफ बचेगा मेरा क्या बचेगा बताओ, ये जीरो टू एच है और ये मेरा एच माइनस वाई और वाई डी वाई, और ये मेरा कितना बचेगा नीचे जीरो टू एच, तो ये मेरा H minus Y D Y. से यस और नो स्टूडेंट, तो this is simple one.
क्लियर ना? अब हम करते हैं इसको कई स्टूडेंट इसको इससे कैंसिल आउट करते हैं, ऐसा नहीं करना है आपको। इसको ये इससे पूरा का पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा तो आपका जो टर्म बचेगा उसको लिख लेते हैं। मेरे को भी नहीं पता अभी आंसर क्या आने वाला है, मैं तो कर ही जा रहा हूँ इसको। H minus y into y d y right अब इसको इंटीग्रेट करना है हमें। H minus y d y ये ज़ीरो टू एच आपको इसको इंटीग्रेट करना है। तो देखो वाई को अंदर मल्टीप्लाई करो तो आपको मिलेगा एच वाई माइनस वाई तो यहाँ पर मिला आपको डी वाई राइट तो इसको इंटीग्रेट करेंगे ज़ीरो से एच तक तो सेम यहाँ पर भी होगा हमारा, ये ज़ीरो टू एच में h minus y d y clear ना? अब पुट करते हैं इसको, जैसे इसको इंटीग्रेट करेंगे तो ये मतलब h y square by two y cube divide by three limit हमारी रहेंगी ज़ीरो से एच डिवाइड बाय सेम यहाँ पर भी एच वाई माइनस ये मेरा बनेगा वाई स्क्वायर बाई टू तो ये ज़ीरो टू एच बनेगा। अब upper limit minus lower limit करना है अपर लिमिट लोअर लिमिट नहीं करना है, क्योंकि लोअर लिमिट ज़ीरो है, इसमें भी ज़ीरो है तो वो अपर अपर लिमिट यहाँ पे लिख लेते हैं हम, वो अप करके देख लेना। ये एच स्क्वायर बाई टू हमें मिला, ये एच क्यूब बाई थ्री हमें यहाँ से मिला। सेम यहाँ पर मिलेगा एच स्क्वायर मिलेगा जब हम पर limit h into h square हो जाएगा, ये मेरा एच स्क्वायर बाई टू मेरे को मिलेगा, राइट। अब मेरे को इसको कैलकुलेट करना है, देखते हैं मेरा क्या आता है। मैं यहाँ पर कैलकुलेट कर लेता हूँ इसको। ये मेरी सारी टर्म वाई सी एम के इक्वल है, तो मैं यहाँ लिखता हूँ Y C M equal to, अब ये एच क्यूब बाई टू आ गया मेरा यहाँ से, minus h cube by three यहाँ से आया, सेम यहाँ पर आएगा मेरा h square, h square by LCM ले, ऊपर वाली टर्म का सिक्स एलसीएम आया, तो ये बनेगा three h cube minus two h cube divide by same यहाँ पर two h square minus h square by two, right. अब यहाँ पर करो थ्री एच क्यूब माइनस, तो यहाँ पे हमारा बनेगा h cube by six divide by, और यहाँ पर बनेगा मेरा two h square minus h square, ये बनेगा मेरा h square by two, right. अब I am doing this one on next page. तो मेरे को Y C M equal to मिला था h cube by six h square by two, तो जब मैंने इसको सोल्व किया तो क्या है मेरा h cube into two divide by h square into six, तो ये थ्री आ गया, ये ऊपर आपका एच आ गया, तो हमें मिला एच बाई थ्री, राइट। तो हमें वाई सी एम मिलेगा एच बाई थ्री होलोस्फीयर के लिए।
राइट। तो मुझे ये मिला कि जो हमारी ये बॉटम लाइन है इससे ऊपर मेरा एच बाई थ्री है। कहने का मतलब टोटल एच के अगर मैं थ्री पार्ट करूँ तो ये अगर मेरा एच बाई थ्री है तो ऊपर वाला क्या बचेगा मेरा H minus H by three means we will get there two H by three. तो this part will get there two H divide by three. तो centre mass of hollow sphere will be at H by three only. Clear? This is very simple. तो by simple method we can solve this one. Okay student.